हर साल फ्रांस के पैरिश शेहर में आयोजित होने वाला कांस इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 14 में से शुरू हो चुका है हर बार की तरह आईश्वरिया बच्चन इस बार भी रेड कार पेपर वॉक करती हुई नजर आने वाली है आपको बता दे कि पिछले 17 साल से आईश्वरिया कांस फिल्म फेस्टिवल का हिस्सा बन सबको अपने लुक से हैरान कर देती है आईश्वरिया कभी अपने लुक को लेकर काफी ट्रोल होती है तो कभी अपनी खुबसूरती से सभी को घायल कर देती है साल दो हज़ार दो में एश पहली बार कांस फिल्म फेस्टिवल के मंच तक पहुँची थी इस दोरान उन्होंने येलो कलर की साड़ी पहने थी जो नीता रूला के कलेक्शन से थी आईशरिया के इस लुक की काफी तारीफ हुई थी दो हज़ार तीम में एक बर फिर एश ने कांस के रेड कार्पेट पर दिखाया अपना खराब फैशन सेंस इस ड्रेस के साथ उन्होंने बिना मैच करती हुई एक्सेसरीज पहन ली रेड कार्पेट पर परपल लिप्स्टिक के साथ उतरी अशरियराय बच्चन को सोशल मीडिया पर कई नकारात्मक टिपनी का सामना करना पड़ा